Namaskar Dosto, मैं हूं नीरज और आपकी Apni E Kaksha में स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग बहुत ही इंपॉर्टेंट एक AKTU लखनऊ के सर्कुलर के बारे में डिस्कस करेंगे, जिसमें उन्होंने laptop से laptop डिस्ट्रीब्यू laptop distribution से रिलेटेड जो है वो बात कही गई है और किसको मिलेगा, कैसे मिलेगा, उसके बारे में यहाँ पे इंफॉर्मेशन जो है वो दी गई है। तो देखिए, इन्होंने कहा है प्रदेश में युवाओं के तकनीकी सशक्तिकरण हेतु Tablet और स्मार्टफोन वितरण योजना हेतु लाभार्थी युवा वर्ग का डेटाबेस उपलब्ध कराए जाने के संबंध में। तो ये डेटाबेस मांग रहे हैं। कहा गया महोदय विषयक विश्वविद्यालय के पत्र संख्या, उन्होंने अपने एक सर्कुलर का जो है रेफरेंस दिया है जो कि 29 अक्टूबर 2021 के संदर्भ में कहा गया है, जो कि उन्होंने जो है अपने वेबसाइट पे भी अपलोड किया था। उसके क्रम में कहा है कि माध्यम से विश्वविद्यालय द्वारा अवगत कराया गया था कि शासन के पत्र संख्या इतना दिनांक 28/10/2021 के माध्यम से प्रदेश में युवाओं के तकनीकी सशक्तिकरण हेतु laptop और स्मार्टफोन वितरण योजना हेतु लाभार्थी युवा वर्ग का डेटाबेस उपलब्ध कराए जाने के लिए निर्देश दिए गए हैं। उक्त के क्रम में संस्थान अध्ययनरत समस्त छात्र छात्राओं का आधार नंबर एवं संस्था लॉगिन पर उपलब्ध student डेटा बैंक के माध्यम से दिनांक 30/10/2021 अपराह्न 2 बजे तक अपलोड किए जाना निर्देशित किए गए थे। इसका मतलब उन्होंने कहा था कि जो इंस्टीट्यूट के पास डेटाबेस है, यानी कि आप लोगों का जो भी students पढ़ रहे हैं उनका डेटाबेस AKTU के पास भी होता है और वो उसको एक्सेस कर सकता है कॉलेज। तो कहा गया था कि वहाँ से जो है आपका डेटाबेस अपलोड कर दिया जाए। उसमें भी वो क्या मेनली करना चाहते हैं, आपका आधार नंबर ज़रूर होना चाहिए, जो कि इन्होंने कहा है छात्र छात्राओं का आधार नंबर संस्था लॉगिन में उपलब्ध student डेटा बैंक के माध्यम से इतना देर तक 30/10/2021 तक जो है अपलोड किए जाने के लिए निर्देश दिए गए थे। अभी तक ईआरपी के आधार संख्या अपडेट्स संस्था स्तर से किया जा रहा है, यानी कि कह रहे हैं कि अभी भी संस्था स्तर से ये डेटा अपलोड अपडेट हो रहा है। अब ईआरपी लॉगिन के माध्यम से आधार संख्या अपडेट कराने के लिए अध्ययनरत छात्र छात्राओं के लिए भी खोल दिया गया है। इसका मतलब है कि अब जो अभी तक जो है सिर्फ इंस्टीट्यूट आधार नंबर अपडेट कर सकता था, अभी सभी students के लिए भी कर दिया गया है। ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। तो इसलिए आपको अब क्या करना है, अपना लॉगिन करना है और अपना लॉगिन करके एक बार चेक कर लेना है कि आपका आधार नंबर वहाँ पर अपडेटेड है या नहीं है। अगर अपडेटेड नहीं है तो आप अपना लॉगिन करके तुरंत जो है आधार अपना अपडेट करें। और उसके लिए जो अंतिम तारीख दी गई है वो कहा गया है कि 2/11/2021 तक दी जा रही है आपको। तो आपको क्या करना है, आप अपना लॉगिन करिए और लॉगिन करने के बाद आप अपना डेटाबेस में चेक कर लीजिए अपने प्रोफाइल में जाके कि आपका आधार नंबर क्या है, और अगर वहाँ पे कोई करेक्शन की रिक्वायरमेंट है या अपडेट का ऑप्शन आ रहा है तो वहाँ पे आप अपना आधार नंबर अपडेट जरूर कर लें। आशा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आई हो। अगर वीडियो पसंद आई है तो अपने दोस्तों के साथ Share करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE कर लें। धन्यवाद।